तो दोस्तों इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है जोन अबरहाम के फेंस के लिए जिनकी इस साल आभी तक तो हमें कोई फिल्म देखने को नहीं मिली थी लेकिन अब लग रहा है कि आने वाले महीनों में जोन अबरहाम के हमें बेक टू बेक कई सारी फिल्में देखने को मिलेगी जे आँ दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये बता दे कि जोन अब्रहाम की इस साल जो पहली फिल्म रिलिज होगी वो है सत्यमेय जयते 2 जिसे रिलिज किया जाना है 26 नowंबर को लेकिन दोस्तों अभी पिछले दिनों ही जोन अबरहाम की एक और फिल्म जिसका नाम है एक विलन रिटरन जिसकी रिलिज डेट का भी अनौसमेंट हुआ और एक विलन रिटरन रिलिज होगी 8 जुलई 2022 को लेगिन दोस्तों इसी बीच जोन अबरहाम की एक और मचाविटेट फिल्म है जिसका नाम है अटेक और इस फिल्म में हमें जोन अबरहाम के साथ जेकलीन और राकुल प्रीस सिंग भी देखने को मिलेंगे तो दोस्तो आपको बता दे कि आटेक फिल्म के मेकर्स ने आज फाइनली इस फिल्म की जो रिलिज डेट है वो अनौस कर दी है जिया दोस्तो आपको बता दे कि जोन अबरहाम की आटेक फिल्म को रिलिज किया जाना है 2022 की रिपब्लिक डे पर जिया दोस्तों जोन अब्रहाम की आटेक फिल्म 26 जनवरी 2022 के मौके पर रिलिज होगी तो दोस्तों यहाँ पर जोन अब्रहाम की फिल्म आटेक का रिलिज डेट अनौस्मेंट के साथ में एक नया पोश्टर भी रिलिज हुआ है जो देखकर लगता है कि फिल्म फूल ओन मसाला एंटेटेन्मेंट होने वाली है जहाँ दोस्तों पोश्टर काफी हाई लेवल का है और इस पोश्टर को देखकर फिल्म के लिए जो एकसाइटमेंट है और भी ज़्यादा बढ़ जाती है तो आप देखते हैं दोस्तों कि जोन अबरहायम के आने वाली फिल्मों में कौन सी फिल्म बॉक्स ओफिस पर सबसे ज़्यादा कमई करती है सत्यमेव जयते 2, एक विलन रिटर्न या फिर अटेक आपको क्या लगता है दोस्तों इन तीनों फिल्मों में सबसे ज़्यादा कमई किस फिल्म की होगी कमेंड बॉक्स में कमेंड करके जरूर बताए और आपके अपने इस चेनल एके भी मिडिया को सबस्क्राइब जरूर करें